चाणक्य की नीति साम दाम दंड भेद से अपने दुश्मनों को काबू में करना, इसका पालन भारत के द्वारा नहीं बल्कि चीन के द्वारा किया जा रहा है। और मज़े की बात यह है कि चीन के द्वारा इस नीति का पालन भारत के ही खिलाफ किया जा रहा है, यानी कि वो साम दाम दंड भेद हर तरीके से अपनी नेबरिंग कंट्री को घेरने की योजना बना रहे हैं। इसी संदर्भ में अभी चीन और पाकिस्तान के द्वारा जो सी पैक है, यानी कि China Pakistan Economic Corridor है, उसको एक्सपेंड करने की बात कही जा रही है। लेकिन यहाँ पर हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, यानी कि जयशंकर जी, उन्होंने एक बयान दिया है और वो बयान काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ना सिर्फ सी पैक पर बल्कि जो चीन का बी आर आई है, यानी कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, उस पर भारत का क्या मत है, ये उसको एक बार फिर से स्थापित करता है। नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi Sanskriti IAS YouTube channel पर आप सभी का बेहद स्वागत करती हूँ। आज मेरी आवाज़ ख़राब है तो बियर विद मी प्लीज़, और स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो न्यूज़पेपर के साथ। यहाँ पर देखिए, Pakistan China agree to further expand CPEC, यानी कि ये भी दो नवंबर की न्यूज़ आई थी जिसमें चाइना और पाकिस्तान के द्वारा ये एक समझौता किया गया है कि जो China Pakistan Economic Corridor है उसको एक्सपेंड करने के लिए हम जो है तैयार हैं। देखिए, जो शहबाज शरीफ है, यानी कि पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री हैं, वो एक ऑफिशियल विजिट पर है चाइना की और एक हाई लेवल डेलीगेशन के साथ वो गए हैं, जहां पर जो शी जिनपिंग है उन्होंने अफर्म किया है चाइना का जो कमिटमेंट है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने का, भले ही ग्लोबल इकोनॉमिक स्लो डाउन या फिर जो सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से कुछ चिंताएं उत्पन्न हुई है वो सामने हो, इसके बावजूद वो कहते हैं कि हमारी जो प्रतिबद्धता है पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की, इसको हम देखिए कायम रखते हैं। दूसरी न्यूज़ देखिए, on China's Belt and Road how Jaishankar reiterated India's long standing consistent position. Bharat के लंबे समय से बीआरआई को लेकर क्या एक पोजीशन रही है। देखिए, भारत ने बीआरआई को कभी भी समर्थन नहीं दिया है, भारत इसका कभी भी पार्ट नहीं था और आगे भी इसका पार्ट नहीं होगा, ये एक स्टैंड भारत की तरफ से मेंटेन किया गया है। इसका एक बहुत बड़ा कारण ये है कि बीआरआई का एक जो क्राउन ज्वेल माना जाता है वो है China Pakistan Economic Corridor. वो दरअसल पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर गुजरता है, यानी कि हमारी ज़मीन, हमारी भारत की अपनी ज़मीन जिसे करीब पचहत्तर सालों से पाकिस्तान के द्वारा अधिग्रहित करके गैर कानूनी रूप से रखा गया है, उस ज़मीन से होकर ये कॉरिडोर गुजरता है। इसीलिए भारत ने इस पहल को कभी भी सपोर्ट नहीं किया है और हमारी हमेशा से ये पोजीशन रही है कि वो हिस्सा, वो ज़मीन हमारी है और किसी दूसरे पक्ष को वहाँ पर किसी भी तरह की कनेक्टिविटी, ट्रांसमिशन लाइन को स्टैब्लिश करने की परमिशन नहीं है।
हाल ही में जब इन्होंने इसको एक्सपेंड करने की बात की तब भी भारत का ये मत निकलकर सामने आया है कि किसी तीसरे पक्ष को आप इस परियोजनाओं में शामिल नहीं कर सकते हैं और हम इस बात का समर्थन नहीं करते हैं। और इसी संदर्भ में एस जयशंकर जी का बयान जो है सामने निकल कर आया है। यहाँ पर देखिए जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है वो एक मैसिव, बहुत बड़े स्तर का multinational multi modal connectivity infrastructure project है, जिसमें बहुत सारे रेल लाइनों के जरिए, ब्रिजेस के जरिए, रोड के जरिए और बहुत सारे अन्य जो ट्रांसपोर्ट के साधन होते हैं उनके जरिए चाइना एक कनेक्टिविटी नेटवर्क क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, ताकि आसपास के देशों के साथ उसका एक कनेक्शन इस्टेब्लिश हो जाए, ताकि कल को trade में और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आवाजाही है चीज़ों की वो बहुत आसान हो जाए। और ये सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है, इसके जरिए चाइना बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहा है दूसरे देशों पर। कई बार वो पैसा ग्रांट के रूप में होता है, पर कई बार वो पैसा लोन के रूप में भी होता है, जिससे जो सामने वाली कंट्री है वो चाइना की एक डेप्ट ट्रैप में फंस जाती है, क्योंकि अल्टीमेटली जो आप पर लोन है उस पर आपको इंटरेस्ट भी वापस करना है और वो लोन भी आपको वापस करना है। लेकिन इस परियोजना के तहत इतने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं चाइना के द्वारा चलाए जा रहे हैं कि छोटे नेशंस के लिए उन प्रोजेक्ट्स को आप कह सकते हैं फाइनेंस करना या फिर उस उसके लिए जो लोन लिया गया है उसको सपोर्ट करना या सस्टेन करना बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हैं आसान तो बिल्कुल भी नहीं है। जैसे अगर मैं आपको बताऊं जो China Pakistan economic corridor है उसकी मोटे तौर पर जो लागत निकल कर सामने आती है, कुछ फिगर्स हैं जिस पे चाइना और पाकिस्तान दोनों एग्री करते हैं, हालांकि there are certain आप कह सकते हैं अनट्रांसपेरेंट चीज़ें भी है, तो 25 बिलियन डॉलर है, इतना ज़्यादा पैसा देखिए सी पैक में लगाया जा रहा है चाइना और पाकिस्तान की तरफ से। आवाज़ मेरी थोड़ी सी गड़बड़ आपको लग रही हो, I am sorry for that, थोड़ा सा इसको जो है आप टॉलरेट कीजिएगा। यहाँ पे देखिए क्या बताया गया है कि जो इंडिया है does not support the B R I and has decline to join the project. हमने हमेशा से मेंटेन अपनी ये पोजीशन रखी है। देखिए बात करते हैं जून 2020 से। जून 2020 में जो लद्दाख की सीमा पर भारत और चीन की झड़प हुई थी उसके बाद से रिश्ते कुछ खास अच्छे पहलू में या कुछ अच्छे दौर में नहीं रहे थे। जैसे अभी हाल ही में जो वहाँ पे चीन के अंदर एक कांग्रेस सम्मेलन जो है समाप्त हुआ है और जिसमें जो शी जिनपिंग है वो तीसरी बार पार्टी के जो है एक सुपीरियर लीडर के रूप में निकलकर सामने आए हैं, तो लगभग पूरी दुनिया के लोगों ने, नेताओं ने जो है उनको बधाई दी, लेकिन मोदी जी की तरफ से ऐसा कोई ऑफिशियली बधाई का संदेश उनको नहीं दिया गया था। तो माना जा सकता है कि रिश्ते खराब दौर में हैं। लेकिन यहाँ पे भी एक बात ध्यान रखिएगा, इसके बावजूद मैंने आपको कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था कि चीन और भारत का जो trade है वो लगातार नई ऊंचाइयों को छूता जा रहा है और जिसमें भी चीन जो है अपने एडवांटेज पे रहता है, भारत का काफ़ी ज़्यादा जो है डेफिसिट इसमें रहता है। खैर हम बात कर रहे थे ये कि भारत और पाकिस्तान के रिश्ते तो खराब चल ही रहे थे।
भारत और चीन के रिश्ते जून 2020 से खराब दौर में चल रहे हैं। वहीं चीन और पाकिस्तान ज़्यादा से ज़्यादा मजबूती अपने रिश्तों में दिखा रहे हैं। जैसे जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है शहबाज शरीफ, वो दरअसल पद ग्रहण करने के बाद अप्रैल में उन्होंने जो है अपना ऑफिस होल्ड किया था। अब उन्होंने अपना पहला जो आधिकारिक दौरा किया है वो कहाँ का किया है? ऑब्वियसली वो चीन का किया है। और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की जो 20वीं राष्ट्रीय कांग्रेस हुई है उसके बाद चीन का दौरा करने वाले वो पहले विदेशी नेता हैं। और उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके ये बोला भी है कि बहुत सम्मान की बात है कि जो है ये जो कांग्रेस हुई है इसके बाद वो one of the first leader हैं जो जिनको चीन में जो है इनवाइट किया गया है। तो इस चीज़ को वो अपने सम्मान के रूप में भी देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि President Xi Jinping said Pakistani PM visit to China will inject new impetus into China Pakistan all weather strategic cooperative partnership. यानी कि एक आप कह सकते हैं आधिकारिक रूप से ये ट्वीट हुआ है कि शी जिनपिंग की तरफ से अश्योर किया गया है पाकिस्तान को। और जितना देखिए हमारे दो वो नेशन नेबरिंग नेशंस जिनके साथ हमारे रिश्ते ठीक नहीं है, अगर वो आपस में रिश्ते ठीक करते हैं तो ये हमारी सेहत के लिए ठीक नहीं है, राइट। जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ों को बारे में बात भी की थी, जैसे हमने टू फ्रंट वॉर के बारे में पहले बात की हुई है। इसके अलावा हाल ही में चाइना की जो एक वॉल्फ पॉलिसी है उसको लेकर हमने बात की थी। तो आप देखेंगे कि तो चाइना का एक जो एग्रेशन है खासकर भारत को लेकर वो देखिए दिखाई तो देता है। इसी जो ये कांग्रेस हुई है इसी में जो चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग है उनको तीसरे कार्यकाल के लिए पार्टी का नेता चुन लिया गया है। और चीन के जो राष्ट्रपति हैं और जो प्रधानमंत्री हैं वहाँ के, उन दोनों के साथ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने बात की है और उन्होंने कहा है कि जो चीन पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर है उसका काम तेजी से बढ़ेगा और इसका दायरा हम बढ़ाएंगे, इस बात को लेकर सहमति जो है व्यक्त की गई है। यहाँ पे शहबाज शरीफ का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल था उससे देखिए ट्वीट किया गया था और उन्होंने बताया था कि सेकेंड फेज जो सी पैक का चलेगा वो और ज़्यादा बेटर होके जो है सामने आएगा, राइट। इसके बाद देखिए उन्होंने बेसिकली क्या कहा, कुछ वर्ड्स पे फोकस करेंगे। चीनी नेतृत्व के साथ मेरी बातचीत कई अन्य मुद्दों के अलावा सी पैक को पुनर्जीवित करने पर केंद्रित होगी। हमने लास्ट में पढ़ा था कि सी पैक को लेकर पाकिस्तान के अंदर उतने पॉजिटिव इमोशंस अब नहीं दिखाई देते हैं। चाइनीज लेबर का वहां आना जिससे लोकल जनता को जो है जॉब्स ना मिलना, लोगों का ये मानना कि धीरे धीरे हम लोन में फंसते जा रहे हैं। इसके अलावा जो प्रोजेक्ट्स के बहुत सारे आप कह सकते हैं चरण थे वो अधूरे रह गए थे, काफ़ी सारी परियोजनाएं जो है हॉल्ट हो गई थी और एक सिक्योरिटी कंसर्न देखने को मिल रहा था क्योंकि जो परियोजनाएं थी जो चाइनीज़ लेबर वहाँ पे काम कर रही थी उन पर हमले देखने को मिल रहे थे। और हाल ही के दिनों में पाकिस्तान की आर्मी के साथ भी रिश्ते उतनी बेहतर स्थिति में नहीं थे। तो इसीलिए देखिए क्या कहा है, सी पैक को पुनर्जीवित करना, जो कोई चीज़ डेड हो गई होगी तभी उसको पुनर्जीवित करने की बात हो रही है। तो ये यहाँ पर देखिए सीपेक का दूसरे चरण की इन्होंने बात की, now this is the second phase, और वो कह रहे हैं सामाजिक और आर्थिक प्रगति का एक नया दौर लेके आएगा, लोगों के जीवन की गुणवत्ता को बेहतर बनाएगा। तो पाकिस्तान में जो कंसर्न्स थे कि चीन से इतना लोन लेके हम ये जो चीज़ें कर रहे हैं इससे आम जनता को क्या फ़ायदा है, तो देखिए उन्होंने वर्डिंग्स कैसी रखी है, हमारे लोगों के जो लाइफ की क्वालिटी है उसको बेहतर बताएगा। तो मतलब आप देख सकते हैं कि थोड़े सधे हुए कदम रखे जा रहे हैं जब सी पैक के सेकंड फेज की बात हो रही है। इस बार सोशल एंड इकोनॉमिकल रिफॉर्म्स को लेकर बात की जा रही है। तो ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं डिप्लोमेटिकली मैनिपुलेट करने वाली चीज़ें होती है, अपने सिटीजन्स को आपको जो भी समझाना है उस चीज़ को लेके बातें होती हैं। खैर बात आती है यहाँ पर कि जो भारत के विदेश मंत्री हैं उन्होंने संघाई सहयोग संगठन की एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी, उस कॉन्फ्रेंस के ख़त्म होने के बाद अपनी ट्वीट में कुछ कहा है। उन्होंने ट्वीट में क्या कहा है, तो जो भारत का इस बीआरआई को लेकर एक लॉन्ग स्टैंडिंग आप कह सकते हैं डिसीजन था, उसी को उन्होंने रीइटरेट किया है। जैसे उन्होंने कहा है कि क्षेत्र में कनेक्टिविटी परियोजनाओं को मध्य एशियाई राज्यों के हितों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, लोगों की संप्रभुता, ना फोकस ऑन the world, क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करना चाहिए। उन्होंने कहीं भी चाइना पाकिस्तान का नाम नहीं लिया, उन्होंने बीआरआई का नाम नहीं लिया, बट उन्होंने क्लियर एक मैसेज दिया है कि अगर आप कनेक्टिविटी को लेकर कुछ भी काम कर रहे हैं तो सॉवरेनिटी और जो एक रीजनल सॉलिडिटी होती है इसको जो है थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है, और इसीलिए न्यूज़ में था। यहाँ पे देखिए जैसे उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है कि जो इस रीजन का इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसको अनलॉक करने को इंडिया काम कर रहा है। उन्होंने चाबहार पोर्ट का जिक्र किया है, international north south transport corridor का जिक्र किया है, और चाबहार पोर्ट देखिए जो पाकिस्तान में चाइना के द्वारा ग्वादर पोर्ट बनाया जा रहा है, I am sorry, उसका एक आप कह सकते हैं हमारी तरफ से जवाब है। इसके अलावा देखिए बीआरआई जैसी जो चीज़ें चल रही है उसके जवाब में हम एक international north south transport corridor बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और वो ये कहते हैं कि ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, बट वो क्या कह रहे हैं कि रिस्पेक्ट होनी चाहिए सॉवरेनिटी की और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की जो मेंबर स्टेट्स है, और जो रिस्पेक्ट करनी चाहिए इंटरनेशनल लॉ की। बहुत क्लियर वर्ड्स में उन्होंने जो है चीज़ों को लिखा है। देखिए एक और उन्होंने ट्वीट किया नवंबर एक को, जहां उन्होंने कहा कि SCO की जो council of head of governments की मीटिंग हुई थी वो जस्ट कंक्लूड हुई है और उसमें मैंने रिप्रेजेंट किया था, और वहां भी उन्होंने कहा कि अंडरलाइन हुआ है कि connectivity in the SCO region तो बहुत ज़रूरी है, but interest of Central Asian state यानी कि जो मध्य एशियाई राष्ट्र हैं उनके हितों को ध्यान में रखना बेहद ज़रूरी है। इस तरह से एक मीटिंग में देखिए वो बात कर रहे थे। यहाँ पे आप एक स्क्रीनशॉट इस चीज़ का देख सकते हैं। तो देखिए जो चीन पाकिस्तान ये कॉरिडोर है इसका उद्देश्य कनेक्टिविटी, रीजनल डेवलपमेंट तो था ही, पाकिस्तान में एक व्यापार के लिए बुनियादी ढांचे को विकसित करना भी था और हमें इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होनी थी अगर आप हमारी ज़मीन पर हमसे बिना पूछे इस तरह के कार्यक्रम ना करें। इसलिए भारत इसको अपनी संप्रभुता के लिए खतरा और घुसपैठ के रूप में देखता है, क्योंकि चीन को आप हमारी ज़मीन के अंदर एंट्री दे रहे हैं जो हमारी सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नहीं है। तो जितने भी SCO के सदस्य देश है उसमें से भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसने बैठक के बाद जारी संयुक्त बयान में जो चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसको समर्थन देने की पुष्टि नहीं की है। यानी कि SCO में वन मैन आर्मी की तरह अकेले अपने जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है उसको लेकर स्टैंड कर रहे हैं, बाकी सारी कंट्री देखिए चीन के साथ BRI पर काम कर रही है। तो भारत को आपत्ति क्यों है? मैं आपको बार बार बोल रही हूँ कि पीओके से होकर गुजरता है। Now see the map, ये देखिए चाइना का एक हिस्सा पड़ता है, ये पूरा का पूरा जो एरिया है ये भारत का है। तो आप देखेंगे ये वाला जो एरिया है ये पाकिस्तान के द्वारा ऑक्यूपाई करके रखा गया है, राइट। और ये वाले एरिया से देखिए ये जो पूरा का पूरा हिस्सा है ये होकर गुजरता है, then ये यहाँ पर पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट तक एक पूरा का पूरा कनेक्टिविटी देता है। तो इस पर्टिकुलर हिस्से की वजह से जो है भारत को आपत्ति है। मैप में देख के आपको थोड़ा सा समझ में आ गया होगा। तो ये कर रहा क्या है, ये जो आर्थिक कॉरिडोर है चीन का जो दक्षिणी शिनजियांग प्रांत है उसको जो पाकिस्तान का ग्वादर बंदरगाह है वहां से जोड़ रहा है। भारत की आपत्ति ये भी है कि जो ये चीन पाकिस्तान की एक स्कीम है इसमें तीसरे पक्ष को शामिल करने की बातचीत की जा रही है। सीपेक को और एक्सपेंड करने की जो बात चल रही है उसमें अन्य कंट्रीज को जोड़ने की बात भी और चल रही है। और पिछले सप्ताह ही तीसरे किसी देश को शामिल करने के लिए भारत ने कहा है कि आप एक्सपेंड करें, इसमें कोई थर्ड कंट्री शामिल हो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम पहले से चेतावनी दे रहे हैं कि ये हमारी Sovereignty का मामला है, हम इसे लेके सीरियस है, तो आप इस चीज़ को लेकर फर्दर कुछ और नहीं कर सकते हैं, ऐसा देखिए भारत की तरफ से कहा गया है। तो ये जो पाकिस्तान के नियंत्रण वाले कश्मीर से होकर हिस्सा गुजर रहा है इस पे ऑलरेडी काफी काम हो चुका है और इसका देखिए दूसरा चरण शुरू होने की खबर है। तो मतलब देखा जाए तो एज सच हम उतना रोक नहीं पाए हैं जितना ऑलरेडी काम यहाँ पे चल रहा है। लेकिन देखिए जहां हमारे रिश्ते एक तरफ जियोपॉलिटिक्स की अगर बात करें तो खटाई में दिखाई देते हैं, वहीं अगर इकोनॉमिक रिलेशनशिप की बात करें तो हाल ही में चीन के साथ हमारा द्विपक्षीय व्यापार 125 अरब डॉलर को पार कर गया। मैंने आपको शुरू में बताया था ट्रेड में बेटर हो रहा है। तो हाल ही में देखा जाए तो थोड़े से नरमी के संकेत दिखाई देते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ कि जब चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की जो कांग्रेस हुई और शी जिनपिंग को तीसरे कार्यकाल के लिए पार्टी का नेता चुना गया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को छोड़कर लगभग दुनिया भर के सब नेताओं ने उनको बधाई दी थी। कभी इस तरह के हैंडशेक की पिक्चर समय दिखाई दिया करती थी।
लेकिन इसके बावजूद जो चीन के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने जो भारतीय राष्ट्रपति हैं और जो प्रधानमंत्री हैं उनको गुजरात में जो सस्पेंशन ब्रिज गिरा है उसके गिरने पर एक शोक संदेश भी भेजा है, यानी कि बातचीत की पहल उनकी तरफ से थोड़ी सी हुई है, तो थोड़ी नरमी दिखाई देती है। ट्रेड अभी काफ़ी अच्छा है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, और चाइना की एक पॉलिसी रही है कि वो ट्रेड को कभी भी अपने टेंशन्स के बीच में नहीं आने देते हैं, व्यापार को बिल्कुल अलग तरीके से लेके चलते हैं और जियोपॉलिटिक्स के मुद्दों को वो एकदम अलग लेके चलते हैं। और इसी वजह से देखिए एक आप कह सकते हैं एक धागा बचा रहता है बातचीत करने के लिए। अब देखिए अगले साल काफ़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़ होने वाली है, क्योंकि अगले साल जो SCO की अध्यक्षता रहेगी वो भारत के पास रहेगी, और भारत जब इसका शिखर सम्मेलन कराएगा तो बेसिकली जितने भी SCO के देश हैं उसमें भाग लेंगे, चीन के राष्ट्रपति भी इसमें भाग लेंगे। तो अगर इस सम्मेलन से पहले हमने अपने रिश्तों को सुधारा नहीं तो इस सम्मेलन की सफलता को लेकर देखिए प्रश्न चिन्ह उठ सकते हैं। और यहाँ पर भारत को थोड़ा सा क्लेवर होकर चलने की जरूरत है कि SCO के सम्मेलन से पहले वो थोड़ा नॉर्मलाइजेशन कर दे जो भी तनाव चल रहा है, ताकि SCO की जब वो अध्यक्षता कर रहे हो तो अपनी जो चिंताएं उनको बेटर एड्रेस करवा पाए, और जब भी उनकी तरफ से कोई संयुक्त बयान जारी हो तो उसमें उनकी चिंताओं का उल्लेख जो है हो सके। और चीन को जो बार-बार हम ये चेतावनी दे रहे हैं, पाकिस्तान को हम ये बार बार जो चेतावनी दे रहे हैं कि Sovereignty की रिस्पेक्ट करने से बढ़कर कुछ भी नहीं है, ये देखिए उनको सुनना चाहिए। बाकी सीपेक को लेकर क्या कुछ डेवलपमेंट होती है इस पर जब भी कुछ नया कुछ आएगा तो उस पर हम पढ़ेंगे। यहाँ आपने ये समझा कि BRI को लेकर भारत का क्या एक स्टैंड पॉइंट है, इस पर prelims में एक बार स्टेटमेंट के रूप में क्वेश्चन भी आ चुका है। बहुत जल्द मिलूंगी मैं आपको एक नई वीडियो के साथ। यहाँ पर ये वीडियो समाप्त होता है और तबीयत का प्लीज़ अपना ध्यान रखिएगा। दिल्ली में pollution and viral and dengue <laughs> तीनों का ही थोड़ा सा एक माहौल देखने को मिल रहा है, तो स्टे हेल्दी एंड थोड़ा पढ़ाई करते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।